बिहाद की चौर सीट जमुई, गया, नवादा और औरंगाबाद में मतदान शुरू हो गया है वोटर्स का मतदान केंद्रों पर पहुचना शुरू हो गया है चप्पे चप्पे पर पुलिस के तनाती की गई है जमुई में जहां चुराक पासवान की पार्टी से उनके जीजा अरुन भारती हैं तो उनके सामने आरजडी से अरचना रविदास है वोई गया में एंडिये की तरफ से जीतन राम मान जी तो उनके खिलाफ आरजडी के कुमार सरवजीत है इसके लावा नवादा से भाशपा के विवेक ठाकूर तो आरजडी के शरवन कुशवः मैदान में उतरे हैं वहीं एक निर्दलिय प्रत्याशी विनोद यादव भी यहां से ताल ठोक रही है और अंगाबाद की बात करें तो यहां से बीजिपी के सुशील सिंग और लालू यादव के अभे कुशवः में भिड़न्त होने वाली है इसके लावा और भी निर्दलिय प्रत्याशी हैं आपको बता दे कि पहले चरण के मतदान में कुल 9,484 बैलिट यूनिट, 9,484 कंट्रोल यूनिट और 10,274 वीवी पैट का प्रयोग किया जाएगा आयोग ने उसतन 962 मतदाताओं को एक बूद पर वोटिंग करने की विवस्था की है प्रदेश के चार लोगसभा शेत्रों में शहरी शेत्र में 1085 और दो अतिरिक्त बूद बनाए गए हैं जबकि ग्रामीन शेत्र में मतदान के लिए कुल 6,816 बूद स्थापित किये गए हैं